हेलो बच्चों स्वागत है आपके और अपने यूटूब चलेकर नहीं या क्लासस पर आज हम इस वीडियो में बहुती महात्पोर्ट टॉपी लेकर आए हैं इलडोल संगनन जी हाँ इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इलडोल संगनन किसे गहते हैं और इसका उधार अब ही आपको विस्तार पूर्वक समझाएंगे तो सबसे पहले हैडियो डालेंगे इलडोल संगनन इसमें लिखेंगे कार्बोनिल योगिक जिनमें अलफा हाइट्रोजन परमाड होता है इने ओयच के टू सियो थिरी आद की उपस्थित में संगनित होते हैं एसी टेल्ड हाइड संगनित होकर एलडोल बनाता है और इस सबकिरिया को एलडोल संगनन कहते हैं अब हाइड डालेंगे उधारण तो इसमें क्या लिखेंगे लिखेंगे CS3CHO ये सूतर होता है AC टेल्डी हाइड का फिर है प्लस CS3CHO क्यानि की AC टेल्डी हाइड के हम कितने अड़ लें यहाँ पर भी लिखा है CS3CHO और प्लस CS3CHO तुम कह सकते हैं यहाँ पर AC टेल्डी हाइड के दोन लेंगे और तन इन्हें OH की उपस्ति में गर्म करेंगे तब क्या बनेगा एलडोल बनेगा तो एलडोल का सूतर होता है CS3CH छोटा प्रेकेड चालो OH छोटा प्रेकेड CS2CHO अम देखते हैं कि हम जो हमाई समीगड है यह बैलेंस है कि नई है तो गिनते यहाँ पर लिखा है CS3CHO तो यहाँ पर है CS3CHO तो यहाँ पर है CS3CHO जो है कहाँ पर है ब्रेक इट में है, अब क्या बच्टा यहाँ पर है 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 οे वाला है है यहाँ पर आ गई है है क। H3, तो यहाँ पर C है, तो यहाँ पर B C है यहाँ पर H3, यानि कि hydrogen के 3 अड़ो है, तो यहाँ पर कितनी हो निकाल लिए, 2, कितना है, यहाँ पर बच्चा, 1 hydrogen बच्चा फिर क्या बच्चा, C बच्चा 1 hydrogen बच्चा और 1 O क्या लिख देंगे, C H O तो यह जो समीकड़ है इसके दोनों पच्छापस में बराबर है इसलिए जो हमाई समीकड़ है यह सही है अब उधार नमबर दो देखिए यहाँ पर CS3 CO CS3 यानि कि यहाँ पर भी AC टोन के दोड़ लेंगे और उसको तन बेरेलियम हाइडरा आकसाइड की उपस्तिती में गर् नों पच्छा आपस में बराबर है कि नहीं तो गिल लेते हैं यहाँ पर CS3 यहाँ पर CS3 तो मैंने यहाँ पर लेक देखिए CS3 CS3 अब यहाँ पर क्या है C है तो यहाँ पर क्या है O oxygen यहाँ पर छोटा प्रेकेट चालो ओ अब क्या बचा हाइडरोजन तो जो S3 है इसमें से एक hydrogen निकलाएगा तो यहाँ पर हो जायगा H, तो यहाँ बन जायगा और यह छोटा bracket बंद कर देंगे अब यहाँ पर क्या बचेगा C बचेगा और hydrogen के दोड़ बचेंगे तो लिख देंगे CH2 और क्या बचा CO CH3 तो लिख दिया CO CH3 तो जो दूसी समीगण है इसके भी दोनों पच आपस में बराबर है तुम कह सकते हैं जब AC टोन के दोड़ लेकर बेरियम हाइडरा अकसाइड के उपस्तिती में गर्म करते हैं तब एलडोल संगनन बनता है तो बच्चों अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर करें